आज जो है इस वीडियो में बात करने वाले हैं Satish Dhawan space centre exam के बारे में, यानी जो आपके एग्ज़ाम जो है कब हो सकते हैं, कब तक होने की इसकी पूरी संभावना है और जो है इसके जो एग्ज़ाम होंगे वो ऑनलाइन या फिर ऑफलाइन के माध्यम से होंगे, है ना। सारा चीज़ मैं आधिकारिक तौर पे बताने वाला हूँ, तो आप वीडियो में शुरू से लेके अंत तक बने रहिए और जो चैनल पे पहली बार पहले आए हैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि इसी प्रकार से पल पल का अपडेट पाने के लिए जो है आपको चैनल को सब्सक्राइब करना होगा और साथ में जो है घंटे का आइकॉन को भी दबाना होगा, है ना। तो एग्ज़ाम डेट के बारे में बात कर लेते हैं, यानी आपका जो एग्ज़ाम डेट है यहाँ आप देख सकते हैं, यहाँ जो करियर का सेक्शन है, आप जैसे ही इसमें आएंगे तो और कोई भी अपडेट आती है तो सबसे पहले जो है यहाँ अपडेट कर दिया जाता है ना। तो यहाँ अभी फ़िलहाल कुछ अपडेट है नहीं और ये जो मैं जानकारी दे रहा हूँ ये कॉल के माध्यम से दे रहा हूँ, यानी जब मैंने कॉल करके सतीश धवन में पूछा कि एग्ज़ाम कब तक हो सकते हैं या फिर इसकी क्या संभावना क्या है, तो उन्होंने फाइनली मुझे जवाब दिया कि एग्ज़ाम जो है दिसंबर मंथ में होंगे, है ना। दिसंबर मंथ के जो है तकरीबन आप यही मान के चलिए कि अब जो है अब बीस तारीख के आसपास जो है आपके नोटिफिकेशन आउट हो जाएंगे कि यानी एग्ज़ाम डेट और Admit Card के रिगार्डिंग। तो आप अगर आपको यकीन नहीं होता है तो आप भी कॉल करके पूछ सकते हैं, क्योंकि मैं जब जब मेरी बात हो रही थी सतीश धवन स्पेस सेंटर की अधिकारी से, तो उस टाइम मैं जो है रिकॉर्ड नहीं कर पाया कॉल, है ना। मुझे याद नहीं रहा कि मैं रिकॉर्ड कर लूँ या फिर स्क्रीन रिकॉर्डर लगा दूँ, तो ऐसा कुछ मैंने नहीं कर पाया। और बट होता क्या कि कॉल जो है बहुत मुश्किल से लगता है, क्योंकि काफ़ी टाइम आप जो है ट्राई करते रह करते रहना है आपको, ट्राई करते रहने के बाद जो है कभी-कभी एक बार लग जाता है, नहीं तो हमेशा बिजी आता है। तो मैं यहाँ इसका जो है फाइनली जो है ऑफिशियली इसका जो नंबर होता है वो नंबर मैं दिखा देता हूँ आपको किस नंबर पे कॉल करना है, है ना। तो नहीं तो कुछ लोग कहते हैं कि सर आप तो पता नहीं कहाँ से जानकारी लाते हैं और क्या बोलते हैं, क्योंकि कोई प्रूफ वगैरह देते नहीं है। तो मैं आपको बताना चाहता हूँ, आप जो यहाँ देख सकते हैं रिक्रूटमेंट के नाम से यहाँ देख सकते हैं, यहाँ जो फ़ोन नंबर है, तो आप यहाँ सिंपली आके जो है यहाँ से आप जो है कॉल कर सकते हैं इस नंबर पे। इस नंबर पे कॉल करने के बाद जो है आपको सारा जानकारी दिया जाएगा। और ये बात मैं पहले बता दे रहा हूँ आपको कि आप कॉल करेंगे तो शायद आपका कॉल नहीं लगे, है ना। आप एक बार, दो बार, तीन बार ट्राई करें नहीं लगे, क्योंकि जो है बहुत मुश्किल से फ़ोन लगता है। तो आप ट्राई करते रहें, एक ना एक बार कभी न कभी लग ही जाएगा। और रही बात कर लेते हैं जो मेरी बात हुई, बात कर लेते हैं कि इसका जो एग्ज़ाम होगा सीबीटी के माध्यम से होगा या फिर जो है आपका ओएमआर सीट के माध्यम से होगा। तो फाइनली इन्होंने मुझे बताया कि अभी इस प्रकार का कोई शेड्यूल नहीं किया गया है कि हम लोग जो है ऑनलाइन माध्यम से एग्ज़ाम लेंगे या फिर जो है ऑफलाइन के माध्यम से एग्ज़ाम लेंगे। ज़्यादातर संभावना है कि आपके एग्ज़ाम जो है वो ऑनलाइन के माध्यम से होने की संभावना है। जैसा कि मुझे बताया गया कि ज़्यादातर आप लोग ये संभावना रख सकते हैं कि ऑनलाइन होने के माध्यम से हो सकते हैं कि ऑनलाइन ही लिया जाए, बट अभी क्लियर रूप से कुछ कहा नहीं जा सकता है। आप लोग ऑफिशियल साइट को विजिट करते रहिए, बहुत जल्द जो है दिसंबर के बीस तारीख के पहले जो है नोटिफिकेशन आउट हो जाएगा और उसमें जो है सारा चीज़ मेंशन कर दिया जाएगा कि आपका एग्जाम कब होंगे और किस प्रकार से होंगे, है ना, उसका माध्यम क्या होगा। तो और मैं फायरमैन वालों के लिए भी बात करना चाहता हूँ कि जो फायरमैन के लिए भर रखे हैं तो वो लोग भी नहीं घबराएं, वो, वो लोग का भी एग्ज़ाम जो है बहुत जल्द होने वाला है ना। तो फाइनली फायरमैन के बारे में भी मैंने पूछा तो फायरमैन के बारे में भी उन्होंने कोई क्लियर रूप से जानकारी नहीं दिया, तो उन्होंने सिर्फ इतना ही कहा कि आप ऑफिशियल साइट को विजिट करते रहिए, आपको पता चल जाएगा। तो देखिए, अगर एक साथ तकनीशियन भी, तकनीकन असिस्टेंट या फिर जो है फायरमैन अगर एक साथ एग्जाम हो जाते हैं तो बहुत अच्छी बात है, नहीं तो आप लोग कुछ टाइम इंतजार कर लीजिए, आप लोगों का एग्जाम भी जो है बहुत जल्द होने की संभावना है ना। आप लोग तैयारी में बने रहिए और अपने अध्ययन को निरंतर जारी रखिए, क्योंकि आपको पता होगा कि प्रश्न जो है किस प्रकार से आ रहे हैं, क्योंकि विक्रम साराभाई स्पेस सेंटर का आप लोगों ने अगर प्रश्न देख, आप लोगों ने शायद देख ही लिया होगा कि उसका जो किस लेवल के आ रहे हैं, कि काफ़ी विद्यार्थी जो है नहीं कर पा रहे थे, काफ़ी विद्यार्थी के पसीने छूट गए थे। तो उसी हिसाब से आप लोगों को भी तैयारी करना है और हर रोज़ जो है यहाँ इसमें मैथ बहुत बड़ा फैक्टर है, एक जो है मैथ हो गया, वर्कशॉप कैलकुलेशन के जो जितने प्रश्न पूछे जाते हैं तकरीबन इसमें पंद्रह प्रश्न पूछे जाते हैं। तो पंद्रह प्रश्नों में से जो है आप लोगों को ध्यान में रखना है कि आप लोग पंद्रह प्रश्न में कम से कम दस से बारह प्रश्न कर ले आएंगे तब वही आपका सिलेक्शन होने की संभावना है ना, क्योंकि टेक्निकल प्रश्न तो सभी कर लेते हैं, लगभग लगभग टेक्निकल प्रश्न कर लेते हैं। तो इसके लिए जो है हर रोज़ जो है अभी हम लोग जो है मैथ का जो है चैप्टर वाइज जो है डिस्कशन कर रहे हैं। तो अभी जो है जैसे स्क्वायर हो गया, रेक्टेंगल हो गया और वृत्त हो गया, तभी आज जो है वृत्त खत्म हो गया है कल, तो आज हम लोग जो है शंकु के बारे में पढ़ने वाले हैं। तो सारा चीज़ डिटेल्स में कराया जा रहा है। उसके बाद साइंस के भी टॉपिक जो जिस टॉपिक से पूछे जाते हैं सारा चीज़ कराया जाएगा आपको, ठीक है। तो ये मैं नहीं, ये मैं नहीं कहता हूँ कि आप मेरे ही चैनल से पढ़िए, आप कहीं से भी जो है स्टडी कर सकते हैं, कहीं से भी तैयारी कीजिए, लेकिन वर्कशॉप को जो है अच्छा आप कर लीजिए, ठीक है, और साथ में टेक्निकल को भी अच्छा कर लीजिए। चलिए इस वीडियो में बस यही जानकारी देना था।